सब्जी बेचने को लेकर दो बक्षों में हुआ बिबाद लाठी डंडों से किया जानलेवा हमला खबर मदपरदेश की गुना से है जहां आरोन में सोंबार को हीरलाल कुश्वाहा ने मीडिया से चर्चा करते हुए बताया कि सब्जी मार्केट में प्रती दिन की भाती पर काम कर रहा था तब ही सुक्कू और्फुस से खावताया और सब्जी की डलियों को हटाने को लेकर गाली गलोच करने लगा जब गाली गलोच करने का रोध किया तो सुक्कू के साथ करीब आदा दर्चन लोग लाठी डंडे लेकर पहुँचे और हीरलाल वा उनके परिजनों के साथ सुक्कू के पुत्र ने मार पीट की जिसमें एक लड़का गंभी रूप से घायल हो गया जिसको सामधा का स्वास्तकींद्र भेजा गया वहीं हीरलाल ने पुलिस पर भी आरोप लगाए हैं कि इतनी बड़ी घटना में पुलिस ने मामूली धारा में मामला तर्च किया है जिसके चलते काफी रोश है जानकारी लगने पर विश्विंदू परश्यद बजरंग दल ने पदाधिकारी मोके पर पहुँचे वहीं बजरंग दल विभाग मंतरी सुरेश शेर्मा ने कारवाई नहीं होने पर नाराजगी जाहर की है और चक्का जाम करने तथा आरोन का बजार बंद करने की धमकी करीब 300 से अधिक बजरंग दल कारकरताओं ने थाने में हंगामा किया तथा थाने का घेराओ कर SDOP द्वारा आरोपियों पर जालेवा हमला 307 जैसी धारा में कारवाई करने का आश्वासन भी दिया है इस मौके पर बजरंग दल के कारकरताओं बड़ी संखा में मजूद थे गुना से अरविंद गौण की रपोर्ट